वेलऊ फ्रेंट्स, वेलकम तू आँटो इल्एक्रिकटिकल वड़्त्यू फ्रेंट्स आज हम जानेंगे यूरिया लेवल 먹을 gauge ऐसे थिया यूरिया लेवल केक वाइरिंग है या उसका काम करने का जो सिस्टम है वो कैसा है ठीक सिस्टम है तो फ्रेंश देखिए यूरिया गेज लेवल आप देखिए गा तो उसमें एक रागा हुआ है जिसका छे पीन होता है ठीक है वह कनेक्टर जैसे देखिए यह हो गया तो वो connected ठीक है एक दो ती चार पांच छे ऐसा pin होगा और उसके number लिखा होगा यह हो गया जैसे pin number 1 यह हो गया pin number 2 यह हो गया 3 यह हो गया 4 यह हो गया 5 यह हो गया 6 ठीक है यह 6 pin हो गया Uria gauge label में जो coupler लगता है उसका अब इसमें कितना current आता है वो कहां से आता है और यह इसमें signal वायर कितना होता है क्या system है यह सारा किसम अभी जाने है तो देखिए इसमें जो pin number 1 होता है ना वो होता है 24 volt current वो direct main आता है red color का wire होगा ठीक है तो यह देखिए यह जो wire हो गया यह हो गया red color का wire होगा और इसमें 24 volt positive आएगा बीना चावी on किये ठीक है तो एक wire हो गया pin number 1 का जिसमें direct positive आएगा ठीक है और जो pin number 2 है ना जैसे यह हो गया pin number 2 यह हो गया pin number 2 और इसमें देखिएगा एक yellow color का wire होगा जो canvas का wire गुला जाता है और वो high data link का वाइर होता है एक green color का और एक yellow color का तो यह हो गया एक yellow color का wire और यह हो गया canvas का और यह high data link का काम करता है यानि यह high जो देखिए data में दो होता है जैसे जो signal wire है उसमें दो data होता है एक high और एक low low signal और high signal तो यह जो yellow color का wire है यह high signal को detect करता है तो और जो green color का wire होगा वो होगा low signal detect यानि वो low signal को read करेगा तो यह yellow color का wire होता है pin number 2 में जो canvas का है high data link का wire और pin number 3 में देखिएगा यह जो देखिए यह है pin number 3 और इसमें होता है green color का wire ठीक है यह हो गया green color का wire pin number 3 में canvas का ठीक है तो यह हो गया एक high data और एक यह हो गया low data link यानि यह दोनों wire जो है यह हो गया data link का wire canvas का जो एक high data link को read करता है और एक low यही दो wire है जो signal देता है urea gauge को के urea level कितना है क्योंकि देखिए जो tank में लगा हुआ है level sensor उसमें मेरा already video upload है वहां से आप दिख सकते हैं तो जो tank में लगा हुआ है sensor वहां से इसमें कोई wire नहीं आ रहा है ठीक है यह ECM में वो wire जो urea gauge level का जो wire होता है वो direct चला जाता है ECM में और ECM जो है यह दोनों wire के मदब से देता है signal urea gauge level को तो अब देखिए अब pin number 4 यह हो गया हमारा pin number 4 pin number 4 में देखिएगा तो एक white color का wire होगा white color का wire होता है जो urea gauge level में जो light लगा हुआ है parking light उसी का है urea gauge level में देखिएगा parking light on करने से light जल जाता है ठीक है तो यह white color का wire उसी से आता है जैसे इक parking light on कीजिएगा इस wire में current आएगा और light on हो जाएगा ठीक है तो यह हो गया parking light अब पार्टिंग ठीक है तो अब रहा गया pin number 5 और pin number 6 तो देखिए pin number 5 में देखिएगा तो होई wire लगा हुआ नहीं रहाएगा ठीक है पिन number 6 में एक wire लगा हुआ है जो होगा ground का ठीक है और तो यह गया ground का wire यह यह होगा brown color का ठीक है तो यह है यूरिया gauge level का wiring देखिए pin number 1 रेड कलर का wire जो 24 volt आता है बीना चाविंग on किये pin number 2 है वो है high data link का wire yellow color का wire होगा canvas का pin number 3 है यह है green color का wire जो data link का wire है low signal detect करने वाला अब यह होगया चार नमबर pin जिसमें white color का wire होगा जो parking light on करने पर इसमें current आएगा और यूरिया gauge level में जो light लगा हुआ है वो on हो जाएगा यह छे नमबर का जो पीन है उसमें earth आएगा जिससे यह सारा चीज़ का वह अर्थिंग जब यूरिया gauge level में चला जाता है तो वहां से बहुत जिसे लाइक के पास जाना है तो लाइक के पास जाएगा मतलब इसमें एक और आएगा ठीक है तो कर दो हाएगा बबदक जाएगा जाएगा मतल Armor झ спfeedते बहां मतल और नावा जो यह श्यकत दोकत बद方 है के एक sitäएं और जूरिए